नमस्कार, अधिकार एक्सप्रेस में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी। हमारे देश में जनता को किसी भी प्रकार के अत्याचार के विरुद्ध न्याय दिलाने के लिए कई प्रकार के न्यायालयों की व्यवस्था की गई है। इसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय एवं अधीनस्थ न्यायालयों की त्रिस्तरीय न्यायालयी प्रणाली की स्थापना की गई है। इसी क्रम में उच्च न्यायालय के अधीन जिलों में कई श्रेणी के न्यायालय भी स्थापित किए गए हैं, जो जिला एवं सत्र न्यायालय के नेतृत्व में न्यायिक कार्य करते हैं। इसी कड़ी में आज हम आपको विस्तार से बताने जा रहे हैं कि जिले में कार्य करने वाला मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय यानी Chief Judicial Magistrate Court क्या होता है एवं इसमें कौन-कौन से दंडाधिकारी यानी मजिस्ट्रेट कार्य करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। चलिए हम मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय एवं उसके दंडाधिकारी के विषय में जानकारी देने से पहले आपको बताते हैं कि हमारे देश में आपराधिक न्यायालयों की संरचना कैसी होती है। इसमें सबसे ऊपर सर्वोच्च न्यायालय है जो देश की राजधानी नई दिल्ली में स्थित है। उसके नीचे यानी मध्य में उच्च न्यायालय है जिसकी स्थापना अधिकतर राज्यों में की गई है, जबकि जिले स्तर पर एवं महानगरीय क्षेत्रों में मुख्य महानगर दंडाधिकारी न्यायालय, चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट, महानगर दंडाधिकारी न्यायालय, मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट की स्थापना की गई है। वहीं ऐसे जिले जो महानगरीय क्षेत्र में नहीं आते हैं, ऐसे जिलों में जिला एवं सत्र न्यायालय, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट, अतिरिक्त सत्र न्यायालय, एडिशनल सेशन कोर्ट, सहायक सत्र न्यायालय, असिस्टेंट सेशन कोर्ट, मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय, Chief Judicial Magistrate Court, अतिरिक्त मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय, court of additional chief judicial magistrate, न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय प्रथम श्रेणी, court of judicial magistrate of first class तथा न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय द्वितीय श्रेणी, court of judicial magistrate of the second class की स्थापना की गई है। आपको याद होगा कि पिछली बार हमने आपको जिले के सबसे बड़े आपराधिक न्यायालय जिला एवं सत्र न्यायालय के विषय में विस्तार से बताया था। आज हम आपको मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय यानी Chief Judicial Magistrate Court के विषय में विस्तार से जानकारी देने जा रहे हैं। चलिए आपको बताते हैं। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय, जिसे अंग्रेजी में Chief Judicial Magistrate Court कहा जाता है, यह भारत में आपराधिक न्यायालय संरचना में दूसरी श्रेणी का न्यायालय होता है। Chief Judicial Magistrate Court जिला स्तर पर आपराधिक न्यायपालिका का दूसरा स्तर होता है। इसकी अध्यक्षता मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी करते हैं, जिन्हें अंग्रेजी में Chief Judicial Magistrate कहा जाता है। Chief Judicial Magistrate जिलों में दंडाधिकारी न्यायालयों के प्रभारी होते हैं। प्रत्येक जिले में एक मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय होता है। इसके अतिरिक्त अतिरिक्त मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय भी होता है। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के अधीन न्यायिक प्रथम श्रेणी दंडाधिकारी कार्य करते हैं, जिन्हें अंग्रेजी में जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास कहा जाता है। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी भारत के संबंधित राज्यों के उच्च न्यायालयों द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी प्रधान जिला न्यायाधीश के अधीन कार्य करते हैं। अब चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं कि मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय का क्षेत्राधिकार क्या होता है। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय जिले में उत्पन्न होने वाले आपराधिक मामलों में मूल पक्ष पर अधिकार क्षेत्र का इस्तेमाल करता है। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय मृत्यु या आजीवन कारावास या सात वर्ष से अधिक कारावास को छोड़कर कानून द्वारा निर्धारित कोई भी सजा यानी दंड दे सकती है। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय पूरे जिले का आपराधिक शक्तियों का प्रयोग करता है। वह उन मामलों की सुनवाई करता है जिनमें सजा का प्रावधान सात वर्ष से कम है। इसे दस हजार रुपये तक का जुर्माना लगाने का भी अधिकार होता है। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी जिले में कार्यरत अन्य मजिस्ट्रेटों यानी दंडाधिकारियों के न्यायालय तथा कार्यालय का निरीक्षण करते हैं एवं जेल तथा तालाबंदी का मासिक निरीक्षण भी करते हैं। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय के पास आपराधिक मामलों की प्रारंभिक जांच करने, तलाशी वारंट जारी करने एवं आरोपी को जमानत देने की शक्ति होती है। न्यायिक जिले में आपराधिक न्यायालयों का प्रशासनिक प्रमुख मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी होता है। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय के पास अधीनस्थ दंडाधिकारी न्यायालयों के निर्णयों के विरुद्ध अपील सुनने का अधिकार होता है। आपको बता दें कि अधिकतर आपराधिक मामले मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय में दायर किए जाते हैं। इसके पश्चात मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के निर्णय के विरुद्ध अपील जिला एवं सत्र न्यायालय में की जा सकती है। हालांकि जिला एवं सत्र न्यायाधीश के निर्णय के विरुद्ध भी उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। अब चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं कि मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय का मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी यानी मजिस्ट्रेट कौन होता है एवं उसके कार्य क्या होते हैं। जिले में मजिस्ट्रेट यानी दंडाधिकारी के स्तर में भी कई स्तर होते हैं। इनमें सबसे ऊपर का पद मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी का होता है, जिसे अंग्रेजी में चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट यानी सीजेएम कहा जाता है, जो जिले में एक ही होता है। महानगरों में इसे मुख्य महानगर दंडाधिकारी कहा जाता है। हालांकि अंग्रेजी में चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कहा जाता है, जो आपराधिक मामले देखते हैं। मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी किसी भी जिले के समस्त न्यायिक दंडाधिकारी यानी मजिस्ट्रेट को नियंत्रित करता है। हालांकि कोई भी मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी मृत्युदंड एवं आजीवन कारावास नहीं दे सकता है।
ये ऐसा दंड नहीं दे सकते हैं जो सात वर्ष से अधिक की कारावास की अवधि का हो। एक मजिस्ट्रेट यानी दंडाधिकारी छोटे एवं मामूली घटनाओं पर निर्णय देते हैं। दरअसल मजिस्ट्रेट आपराधिक मामलों में प्रारंभिक निर्णय देते हैं क्योंकि उनके पास सीमित अधिकार क्षेत्र होते हैं। जहां तक नियुक्ति का प्रश्न है तो इनकी नियुक्ति किसी प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से नहीं की जाती, बल्कि प्रत्येक जिले में महानगरीय क्षेत्र नहीं होने पर उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट जिले के प्रथम श्रेणी न्यायिक दंडाधिकारी को मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के पद पर नियुक्त करता है। इतना ही नहीं, उच्च न्यायालय प्रत्येक जिले में आवश्यकता के अनुसार अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट एवं उपखंड न्यायिक मजिस्ट्रेट को भी नियुक्त करता है। अपर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट को इंग्लिश में एडिशनल Chief Judicial Magistrate जबकि संक्षेप में ACJM कहा जाता है। वहीं उपखंड न्यायिक मजिस्ट्रेट को सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट जबकि संक्षेप में SDJM कहा जाता है। आपको बता दें कि अपर मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी एवं उपखंड न्यायिक दंडाधिकारी मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी के साधारण नियंत्रण में रहते हैं तथा इन्हें न्यायिक मजिस्ट्रेटों यानी दंडाधिकारियों के काम पर पर्यवेक्षण एवं नियंत्रण करने की शक्ति होती है, जबकि मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी सत्र न्यायाधीश के अधीन रहकर कार्य करते हैं। आशा है कि मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी न्यायालय तथा उसके दंडाधिकारियों यानी मजिस्ट्रेटों के विषय में अब तक दी गई जानकारियों से आपको लाभ अवश्य हुआ होगा। जहां तक न्यायालयों में बैठे मुख्य न्यायिक दंडाधिकारियों की भूमिका का प्रश्न है तो वह तथ्यों, तर्कों एवं प्रमाणों के आधार पर किसी भी मामले में निर्णय सुनाते हैं, जिससे लोगों को सही न्याय मिल सके। लेकिन कई बार ऐसा सुनने और देखने को मिलता है कि कुछ मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी मामले में प्रमाण पेश करने में गड़बड़ी करते हैं, जिसके कारण लोगों को सही न्याय से वंचित होना पड़ता है। इससे न्यायपालिका की छवि धूमिल होती है, जो बहुत ही चिंताजनक बात है। अब यदि आपके मन में इस विषय से जुड़ा कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद।